नमस्कार, आपका स्वागत है। प्रिय मित्रों, हमारे हिंदू शास्त्रों में सूर्य देव को सबसे प्रमुख देव माना जाता है। सूर्य देव को तेज, तप और ज्ञान का देव कहा जाता है। वही ज्योतिष के ग्रहों में भी सूर्य देव को ग्रहों का राजा माना जाता है, जिस कारण हमारे हिंदू धर्म में प्रातः काल उठकर सूर्य को अर्घ्य देने को कहा जाता है, क्योंकि सूर्य जिस प्रकार अंधेरे का नाश करके उजाले का निर्माण करते हैं, उसी प्रकार सूर्य को अर्घ्य देने से ये जीवन के अंधकार का नाश करके जीवन को प्रकाशमान करते हैं। रथ सप्तमी सूर्य देव की पूजा करने के लिए सर्वश्रेष्ठ दिन माना जाता है। इस दिन जो मनुष्य सूर्य देव की पूजा करता है, उस जातक के जीवन के सभी कष्टों का नाश हो जाता है। ज्योतिष में शास्त्र माना जाता है कि जिनकी कुंडली में सूर्य ग्रह कमजोर होता है, उन्हें रथ सप्तमी का व्रत करना चाहिए। रथ सप्तमी को अचला सप्तमी भी कहा जाता है। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार माघ माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन सूर्य देव अपने हीरो से जड़ित सात घोड़ों वाले रथ पर बैठे थे, जिस कारण से इस माघ सप्तमी को रथ सप्तमी भी कहा जाता है। इस वर्ष रथ सप्तमी 28 जनवरी के दिन शनिवार को मनाई जाएगी। इसी दिन shri krishna के पुत्र सांब को सूर्य देव की उपासना के कारण अपने कुष्ठ रोग से मुक्ति मिली थी, जिसके बाद कष्टों के निवारण के लिए रथ सप्तमी के दिन सूर्य देव की उपासना करने का त्योहार मनाया जाता है। माना जाता है कि इस दिन भगवान सूर्य की विधिवत पूजा और व्रत करने से मनुष्य अपने सभी पापों से मुक्त हो जाता है। साथ ही इस दिन पवित्र नदी में स्नान करके सूर्यदेव को अर्घ्य देने से जातकों की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं दूर हो जाती है और सूर्यदेव उन्हें आरोग्य का वरदान प्रदान करते हैं। इतना ही नहीं, इस दिन विधिवत सूर्य देव की पूजा करने से जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति प्राप्त होती है। रथ सप्तमी के दिन सूर्य देव की कृपा पाने के लिए सूर्य देव की कथा को सुनना चाहिए और सूर्य देव की विधिवत पूजा करनी चाहिए। मित्रों, सबसे पहले हम सूर्य देव की कथा को सुन लेते हैं, जिसके पश्चात रथ सप्तमी की पूजा विधि के बारे में जानेंगे। पौराणिक कथाओं के अनुसार shri krishna के पुत्र सांब अपने पिता की तरह ही सुंदर और बलवान थे। इस बात का सांब को अत्यधिक घमंड था। एक बार जब दुर्वासा ऋषि shri krishna से मिलने के लिए आए, तब दुर्वासा ऋषि लंबे वक्त से तप कर रहे थे, जिस कारण से उनका शरीर बेहद कमजोर नजर आ रहा था। ऋषि दुर्वासा के शरीर को देखकर सांब उन पर जोर जोर से हंसने लगे। अपना अनादर होता देख दुर्वासा ऋषि अति क्रोधित हुए और उन्होंने सांब को कुष्ठ रोग होने का श्राप दे दिया। दुर्वासा ऋषि के श्राप के कारण सांब के शरीर की हालत बहुत दयनीय हो गई।
उनका पूरा शरीर कुष्ठ रोग से ग्रसित हो गया, जिसके बाद सांब अपने पिता shri krishna के पास सलाह लेने पहुंचे। तब shri krishna ने उन्हें भगवान सूर्य देव की उपासना करने की सलाह दी। तो पिता की आज्ञा मानकर सांब प्रतिदिन भगवान सूर्य की पूजा करने लगे और रथ सप्तमी का व्रत करने लगे। सूर्यदेव के प्रति अटूट विश्वास और रथ सप्तमी के व्रत के कारण सांब दुर्वासा ऋषि के श्राप से मुक्त हो गए और पहले की तरह सुंदर और आकर्षक बन गए, जिसके बाद अपने रोगों से मुक्ति के लिए और सूर्य देव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए रथ सप्तमी को सूर्य देव की उपासना का प्रमुख दिन माना जाता है। इस सांब की कथा को सुनने से ही रथ सप्तमी के व्रत के फल की प्राप्ति हो जाती है। रथ सप्तमी के दिन सूर्य देव की विधिवत पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। रथ सप्तमी के शुभ दिन 28 जनवरी को प्रातः जल्दी उठकर स्नान से निवृत्त होकर रथ सप्तमी के व्रत और सूर्य पूजा का संकल्प कर लें। इसके बाद सूर्य को अर्घ्य दें। सूर्य को अर्घ देने के पश्चात सूर्य देव की विधिवत पूजा करें। सूर्य देव के सामने कुमकुम, चावल और मोली अवश्य रखें, जिसके बाद आग के सात पत्तों पर सात आटे से बने तेल से भरे दीपक प्रज्वलित करें। इस पूजा के संपन्न होने के उपरांत घर के पूजा स्थल पर सूर्य देव की मूर्ति पर तिलक लगाकर चावल और मोली चढ़ावे, जिसके बाद सूर्य चालीसा का पाठ करें और आरती करें। इसके बाद पूजा स्थल पर रखें कलश का पूरे घर में छिड़काव कर दें। पूजा स्थल के काम से निवृत्त होने के बाद आग के पत्तों पर रखे दीपक को अपने ऊपर से सात बार घुमाकर नदी या तालाब में प्रवाहित कर दें। ध्यान रहे, नदी में आग को प्रवाहित करने के समय आपको नमस्ते रुद्ररूपाय रसानाम पत्ये नमः वरुणाय नमस्तेस्तु इस मंत्र का जाप करते रहना है। ध्यान रहे मित्रों, इस दिन आपको नमक का सेवन बिल्कुल नहीं करना है और ना ही मांस और मदिरा के पास जाना है। इस दिन आपको सात्विक भोजन करना अनिवार्य है। वहीं रथ सप्तमी के दिन स्नान और पूजा के बाद किसी गरीब व्यक्ति को गेहूं, मसूर दाल, गुड़, तांबा, लाल या नारंगी वस्त्र दान करने से कुंडली में सूर्य ग्रह मजबूत होता है और शुभ फलों की प्राप्ति होती है। वही रथ सप्तमी के प्रारंभ की बात की जाए तो ये रथ सप्तमी 28 जनवरी 2023 के दिन सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट से सात बजकर तेरह मिनट तक रहेगी। 28 जनवरी के पूरे दिन भगवान सूर्य देव की पूजा की जा सकती है। अपने रोगों और कष्टों के निवारण के लिए रथ सप्तमी का व्रत और कथा अवश्य करें। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप रथ सप्तमी का व्रत जरूर करें। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय shri krishna और जय सूर्य देव अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।